हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? सभी को जय हिंद। साथियों, आज एक बहुत बड़ा मुद्दा, जो बहुत गर्म मुद्दा चल रहा है कि Electoral Bond की जानकारी। बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं। आज इस Electoral Bond पर पूरी लगभग मैंने तीन से चार घंटे की स्टडी की और उस तीन से चार घंटे में कुछ रिसर्च के साथ आप लोगों के बीच में आया हूं। क्या हजारों करोड़ का घोटाला इस Electoral Bond के नाम पे हो गया? क्या बड़ी-बड़ी कंपनियां सरकार को चंदे के रूप में देती हैं? आखिर उस उन बड़ी-बड़ी कंपनियों का चंदा देना सरकार को क्या कंपनियों के लिए फायदेमंद होता है? क्या बड़े-बड़े घोटालों के पीछे यह भी कारण हो सकता है कि बड़ी-बड़ी कंपनियां पार्टियों को फंड देती हैं और उस फंड का उपयोग सरकार अगर करती है तो सरकार को कहीं ना कहीं कंपनियों की भी बात, कई बातें मजबूरी में माननी पड़ती है। इस सभी का पूरा एकदम जबरदस्त तरीके से एनालिसिस मैं करने वाला हूं और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले तो हम एक बात यहां पर करने वाले हैं कि आखिर ये Electoral Bond है क्या और इसके थ्रू क्या होता है। सबसे पहले आप देखिए क्या लिखा है कि the electoral bond scheme was introduced by the Narendra Modi led government to facilitate political funding funding in India, introduced in 2017। ये जो Electoral Bond की बात करें स्कीम, ये भारत सरकार में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 2017 में इसको लाया गया। The electoral bond scheme enabled individuals and corporate groups to donate money to their desired political parties. इन्होंने कहा कि इसके तहत जितने भी बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं या ग्रुप्स हैं, वो अपनी इच्छा अनुसार अपनी अपनी पार्टियों को जिसको भी वो पसंद करते हैं वो उनको डोनेशन के तौर पर दे सकते हैं। And after that without disclosing their identity, मतलब उनकी पहचान भी डिस्क्लोज नहीं होगी और वो अपनी पार्टियों, मतलब जिस पार्टी को भी पसंद करते हैं उनको इस Electoral Bond के माध्यम से पैसा चंदे के रूप में दे सकते हैं। सबसे बड़ी बात, आखिर पार्टी को चंदे की जरूरत क्यों पड़ती है? इतने ज्यादा चंदे की जरूरत क्यों पड़ती है? खैर, अभी हम कुछ आंकड़े देख लें। अगर हम आंकड़ों पे पहुंचे, आप लोग देखिए ये एक सैंपल है कि जो भी जो भी मान लीजिए कोई भी कंपनी है, सपोज मैंने रिलायंस इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ले ली, वो क्या करती है कि sbi से Electoral Bond लेती है और उस, उस Electoral Bond के तहत वो अपने, सपोज उसे एक Electoral Bond, दो, दस हजार जितने भी ले लिए, उसके तहत एक इंस्ट्रूमेंट मतलब एक पैसा होता है और पैसे के तहत पार्टी को वो दान किया जाता है। ये तो आपका हो गया कि state bank of state bank of India के तहत आखिर Electoral Bond kya hota hai. चलिए अब एक बात आपको मैं यहां पर जो बताने वाला हूं ये बहुत महत्वपूर्ण है। अभी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर डेटा आया तो सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि टोटल जो अमाउंट है वो है बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़। ध्यान से समझिएगा, मतलब टोटल Electoral Bond के तहत पार्टियों को जो पैसा दिया गया है, पार्टियों को जो फंडिंग पहुंची है वो है बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़। बारह हजार सात सौ रुपए नहीं है, बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़ करोड़ है। अब सबसे बड़ी बात आप इसमें देखिए, जो पहले नंबर पर जो पार्टी है वो भारतीय जनता पार्टी है, बीजेपी, जिसको छह हजार साठ करोड़ रुपए यहां पर Electoral Bond के तहत पार्टी को फंडिंग के रूप में मिले हैं। मतलब टोटल अमाउंट का सैतालीस परसेंट, सैतालीस दशमलव चार छह परसेंट। मतलब भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी सबसे बड़ी पार्टी है जिसको Electoral Bond के नाम पर सबसे ज्यादा पैसे मिले हैं, वो है कितने मेरे बच्चे, छह हजार साठ करोड़। यानी कि टोटल आप अमाउंट का परसेंटेज देखें तो सैतालीस दशमलव चार छह परसेंट। अच्छा, अब इसमें एक चीज समझने वाली है, इसके बाद ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, मतलब आप ये देखिए तृणमूल कांग्रेस को एक हजार छह सौ नौ करोड़, फिर है president all India Congress committee एक हजार चार सौ इक्कीस करोड़, भारतीय राष्ट्र समिति एक हजार दो सौ चौदह करोड़। मतलब फिर इसमें बहुत से हैं, राष्ट्रीय जनता दल है, मतलब जितनी भी पार्टी है आप यहां पर देखें तो दूसरे नंबर पर कौन सी है, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस जिसको एक हजार छह सौ नौ करोड़ और ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी को एक हजार चार सौ इक्कीस करोड़। यानी लगभग में टॉप थ्री पार्टी में आप देखें तो पहले नंबर पर भाजपा, दूसरे नंबर पर तृणमूल कांग्रेस और तीसरे नंबर पर ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी। इन तीनों का परसेंटेज अगर हम मिला दें तो लगभग लगभग साठ इकसठ इकसठ परसेंट के अप्रोक्स में बनना है। इसके बाद जितनी भी पार्टियां हैं, छोटी छोटी पार्टियां हैं, जिनको लोग पैसा यहां पर दे दिया Electoral Bond के नाम पर। अच्छा, एक मजे की बात आप ये देखिए कि बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़ की बात करें तो इसमें जो टॉप टेन कंपनी आ रही है, जैसे पहले नंबर पर है future gaming and hotel service, मैंने तो इसका आज तक यार नाम नहीं सुना, ध्यान से समझना, एक हजार तीन सौ अड़सठ crore, mega engineering infrastructure limited नौ सौ छाछठ crore, quick supply chain private limited चार सौ दस करोड़, वेदांता लिमिटेड चार सौ करोड़। मतलब आप यहां पर देखिए तो टॉप टेन ये कुछ कंपनी है जिन्होंने इतने करोड़ रुपए इन पार्टियों को Electoral Bond के रूप में दिया है। एक बात यहां पर और बनती है, आप ये भी कह सकते हैं कि सर जो बड़ी-बड़ी कंपनी है, जैसे अंबानी जी का नाम बहुत आता है, अडानी जी का नाम बहुत आता है, आखिर इनके नाम क्यों नहीं अभी तक आए? आपको मैं बता दूं तीन सौ प्लस पन्ने ऐसे हैं जिसमें इन पार्टियों का Electoral Bond के तहत जो पैसा इन पार्टियों, इन पार्टियों तक पहुंचा है वो अभी पूरी खुलासा होना बाकी है। अभी इसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सौंपा गया है। मतलब सीधी सी बात आप ये समझिए कि यहां पर अगर आप देखें और ये पैसा, एक बात और समझना, मैं आपको एक चीज और बता दूं, इस पैसे की अगर आप बात करो तो ये पैसा पांच साल में, लगभग पांच साल में इतना पैसा है जो कि इन पार्टियों को दिया गया है। आप उससे पहले की तो बात छोड़ दो, उसके पहले का तो कोई डेटा है ही नहीं। अब मजे की बात आप ये देखिए, भारत देश में इतनी भुखमरी है, भारत देश में इतनी भुखमरी है, लोग गरीबी से त्रस्त हैं, पार्टियों को हजारों करोड़ का की फंडिंग जा रही है, हजारों करोड़ रुपए पैसे के रूप में जा रहा है। आखिर ये पार्टी पैसा यूज कहां करती है? यूज कहां करेंगी? अपने प्रचार में, अपने प्रचार प्रसार में करती है, ठीक है। बड़ी-बड़ी गाड़ियों से अगर आप देखें चलने का, और ये सारा प्रचलन जो भी रहा, खैर ये सब खुलासे बाद में होंगे, क्या चीजें खुलकर आती हैं, क्या आगे हमेशा के लिए दबी रहेंगी, ये तो बात की बात है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इतने करोड़ रुपए ये पार्टी के फंड में जाता है। अब एक बात आपको यहां पर और देखनी है, मैं आपको एक मजे की बात और बता दूं कि भारत में अगर बात करो तो एक रिपोर्ट के अनुसार, एक रिपोर्ट में यह कहा गया कि अगर भारत को से भुखमरी बंद करनी है, भुखमरी को खत्म करना है, तो भारत देश में हर साल चौहत्तर बिलियन रुपए दो हज़ार तीस तक, अगर हर साल चौहत्तर बिलियन रुपीज, यहां पर चौहत्तर बिलियन का मतलब एक बिलियन में होते हैं आपके सौ करोड़, तो चौहत्तर बिलियन में चौहत्तर करोड़, मतलब सात हजार चार सौ करोड़ रुपए अगर हर साल दो हज़ार तीस तक ये पैसे इन्वेस्ट किए जाएं तो भारत से दो हज़ार तीस तक भुखमरी पूरी तरह से खत्म हो जाएगी।
अब जरा पीछे आंकड़े पर आओ, अगर आप यहां पर देखो तो पांच साल में बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़। अगर इस पैसे को भारत देश की भुखमरी खत्म करने के लिए लगा दिया जाए, मतलब आप मोटे मोटे तौर पे समझिए दो हज़ार तीस तक बोला है। अब बारह हजार, बारह हजार इसकी कैलकुलेशन देखिए, बारह हजार सात सौ उनहत्तर करोड़ पांच साल में, और अब दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार तीस तक आप लगभग पंद्रह हजार करोड़ और जोड़ लो, तो यहां पर नौ छह सात पांच दो सात एक दो, अगर आप देखें तो मेरे बच्चे हम ये कह सकते हैं मेरे दोस्तों कि भारत से दो हज़ार तीस तक पूरी भुखमरी खत्म हो जाए अगर इन Electoral Bond का, बॉन्ड का के पैसे का प्रयोग भारत देश की भुखमरी को खत्म करने में किया जाए। लेकिन आप दुर्भाग्य की बात यह देखिए कि ये बड़ी-बड़ी कंपनी जिनमें हो सकता है कई करप्टेड कंपनी हो, कई कंपनी ऐसी है जिनका इसमें नाम ही नहीं है। इवन मैं आपको बता दूं और बहुत से नाम खुलेंगे अभी, कई कंपनी ऐसी है, सपोज अब रिलायंस इंडिया लिमिटेड है, सपोज वो अगर पैसा दे रही है तो वो दूसरे के नाम से देगी, अपने नाम से डायरेक्ट नहीं देगी। खैर वो सारे खुलासे भी यहां पर होने। आप दुर्भाग्य की बात यह देखिए, इस रिपोर्ट के बाद मुझे ये लगता है कि भारत देश में कोई भी पार्टी गरीबों के सच में सच्चे मन से हित में कार्य करने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। इस देश से बेरोजगारी जैसी समस्याएं, इस देश से भुखमरी जैसी समस्याएं शायद बहुत जल्द खत्म हो जा, हो सकती हैं अगर इस तरह के सारी चीजों पर रोक लगाई जाए। यानी कि इस पैसे को डायरेक्ट आप जनता की भलाई में अगर उपयोग किया जाए तो शायद ये सारी चीजें खत्म हो जाएं। अब क्या इससे पहले चुनाव नहीं होते थे? भारत देश जब आजाद हुआ उसके बाद क्या इतने करोड़ रुपए किसी भी चुनावों में, रैलियों में, बड़ी-बड़ी होर्डिंगों में, बड़े-बड़े जन सैलाब में उपयोग किए जाते थे? आखिर इस पैसे का उपयोग, इस पैसे की जरूरत इन पार्टियों को क्यों पड़ी? क्यों? क्योंकि आज के समय में चुनाव चुनाव नहीं रह गया, चुनाव को एक बहुत बड़ा मुद्दा बना लिया जाता है। भारत देश में राजनेता देश सेवा के लिए नहीं बल्कि सबसे पहले अपनी सेवा को देखते हैं। तो साथियों, ये एक, मैं तो इसको बहुत बड़ा घोटाला ही कहूंगा। आप लोग इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। इसी तरह के मुद्दे पर हमेशा आपकी आवाज उठाने के लिए और आज सही बातों तक पहुंचने, पहुंचाने के लिए भी the leader defence factory YouTube channel आप सभी के बीच में आता रहेगा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए, क्या Electoral Bond जैसी सुविधाओं को तुरंत खत्म किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए? आखिर पार्टियों को इतना मोटा पैसा क्यों जाता है?
तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक, शेयर और शेयर जरूर करें और कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। क्या इस फंड का उपयोग सच में भारत देश की भुखमरी को, गरीबी को, बेरोजगारी को खत्म करने में किया जाना चाहिए या फिर नहीं किया जाना चाहिए? आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को जय हिंद, जय भारत।